नमस्कार दोस्तों मैं हूँ शेलिश और आपका टेक जंक्शन में स्वागत है दोस्तों आज हम बात करने वाले है फायर बोल्ट की लेटेस्ट स्मार्ट वाच जो मार्केट में लाँच हुई है जो की है फायर बोल्ट 360 यह बाच इंडिया में 3500 प्राइश रैंज में लाँच हुई है और इस वीडियो में हम देखेंगे 3500 रॉपिस में ये वाच क्या-kbaumकाइब प्रवाइड करती है और 3500 रॉपिस में ये वाच आपको लेनी चाहिए या नहीं ये भी देखेंगे तो बने रहे हैं इस वीडियो में अंत तक तो चलिए शुरू करते हैं शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आप यहां नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीचेगा और उस बेल आइकन को अगर आप उन में से हो जिनको अगर राउंड डायल वाचस पसंद है यह वाच आप कंसिडर कर सकते हो राउंड डायल होने के साथ साथ कि डायल जो है वो मेटलिक बॉड़ी के साथ आएगा जो कि इस वाच को और भी प्रीमियम लुक देता है और अगर स्क्रीन की प्राइटनेस की बात करें तो इस वाच का पीक प्राइटनेस काफी हद तक ठीक टाक है आप इसे आसानी से डायरेक्ट सनलाइट में यूज़ कर पाऊगे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए साथ ही इस वाच के साथ आपको रोटेटिंग मेनी ऑप्शन मिलेगा जो कि इस वाच का बहुत ही इंट्रेस्टिंग फीचर होगा बात करते हैं इस वाच के सेंसर की तो इस वाच के साथ आपको मिलेगा SPO2 sensor आपके blood के oxygen level को monitor करेगा 24x7 heart rate monitoring system मिलेगा तो इस watch के साथ आप अपना blood pressure भी monitor कर पाऊगे lip monitoring का system मिलेगा आप इस watch के साथ अपने steps track भी कर सकते हो calories burn count कर सकते हो और distance covered भी count कर सकते हो तो almost सभी smart watches के हिसाब से इस watch में भी आपको सभी sensors देखने मिलेंगे इस watch के साथ आपको 2 games मिलेंगे एक bird game और एक 2048 game अगर आप कहीं बैटके बोर हो रहे हो तो आप इन game को try कर सकते हो यह काफी interesting सा feature लगा मुझे smart watch के साथ क्योंकि यह हर smart watch के साथ inbuilt game और entertainment का system नहीं होता तो आप इस feature को consider कर सकते हो अगर आप यह watch लेना चाहते हो तो क्योंकि 3500 price range में ऐसे बहुत ही कम watches है जिनमें यह games के features डाले गए हैं आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको मैं और एक पत याद दिला दूँ अगर आप यहां नहीं हो तो इस channel को please subscribe कर दीजे और इस bell icon को भी press कर देना ताकि हमारे आगे आने वाले सभी updates आप तक सही समय पे पहुंचे और इस watch के साथ आपको IP68 का waterproof rating मिलेगा जिसकी मदद से आप इस watch को देड़ मिटर पानी के अंदर आसानी से पहन के swim कर पाओगे हलांकि आप इस watch को maximum 30 minutes तक ही पानी के अंदर रख सकोगे अगर आप बहुत देर तक swimming करते हो तो इस बात को आपको ध्यान देनी पड़ेगे इस watch के साथ आपको multi sports mode भी मिलेंगे जिन में से running, football, walking, basketball, cycling, skipping, badminton, swimming ये कुछ sports होंगे जिनको आप आसाने से track कर सकोगे अब अगर बात करते हैं connectivity के बारे में तो इस watch के साथ आपको Bluetooth 5.0 का support मिलेगा और इस watch को आप अपने smart phone के साथ connect करके काफी सारे applications control कर पाऊगे जैसे आप इस watch को as a camera shutter use कर पाऊगे आप इस watch के मदद से अपने mobile का music control कर सकोगे और आपको इस watch में आपके mobile के smart notifications मिलेंगे जैसे Facebook हो गया Google हो गया Instagram, WhatsApp, Twitter, message notifications हो गया YouTube हो गया और आपको इस watch में call notifications भी दिखेंगे आप call silent और reject कर पाऊगे लेकिन answer नहीं कर पाऊगे क्योंकि इस में microphone और speaker नहीं है तो ये ध्यान देने वाली बात होगी आखिर में आप बात करते हैं इस watch के battery के बारे में तो इस watch के साथ आपको दमदार battery मिलने वाला है जो 100% charge के साथ आपको 8 दिन का daily use battery life देखने मिलेगा और अगर आप standby के लिए देखोगे तो ये 20 days का standby battery life देगा जो एक अच्छी बात होने वाली है इस smart watch के इस price range में अब बात करते हैं दोस्तो इस smart watch को आपको लेना चाहिए या नहीं दोस्तो ऐसे बहुत से कम watches है जो इस price segment में आपको इतने अच्छे-चे features देते हैं और ये metal body होने के कारण और round dial में ये बहुत ही premium look देता है तो अगर आपको round dial वाले watches पसंद है तो ये watch आप जरूर प्रिफर कर सकते हो buy करने के लिए तो आपको क्या लगता है दोस्तो ये price segment में ये watch लेनी चाहिए या नहीं comment session में comment करके जरूर बताना दोस्तो अगर आपने इस channel को अब तक subscribe नहीं किया है तो इस channel को please subscribe कर लेना और इस video को like और share जरूर कर देना मिलेंगे किसी अगले video में तब तक अपना ख्याल रखना धन्यवाद